अब जैसा कि मैंने पहले भी कई बार इस वीडियो में कहा कि Ragi या Nachni एक बहुत ही फायदेमंद फूड ग्रेन है। इसमें हमारी हेल्थ को हर लेवल पर सपोर्ट करने के लिए विटामिन्स, मिनरल्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स मौजूद हैं। Ragi का एक सबसे बड़ा फायदा तो खैर यही है कि इसमें लगभग 15 से 20 प्रतिशत Dietary fiber होता है, लगभग साढ़े तीन प्रतिशत मिनरल्स पाए जाते हैं। इसके अलावा Ragi का सीड कोट फाइटोकेमिकल्स का भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण सोर्स है। लेकिन Ragi या Nachni के बारे में जो सबसे खूबसूरत बात है वो ये कि इसमें और सब ग्रेन्स के मुकाबले सबसे ज्यादा कैल्शियम पाया जाता है। सिर्फ 100 ग्राम Ragi के सेवन से आपको 344 मिलीग्राम कैल्शियम मिल जाता है, जो कि आपकी डेली डाइट का लगभग वन थर्ड होता है। और इन्हीं सब कारणों की वजह से मैं Ragi या Nachni को बहुत पसंद करता हूं। मुझे जब भी मौका मिलता है तो मैं उसे खाता हूं, लेकिन जैसा कि आप समझ सकते हैं कि मैं उसके लड्डू बनाकर तो खैर नहीं खाता। मैं उसे खाता हूं रोटी बनाकर, भाखरी बनाकर या Ragi मुड्डे बनाकर। इसके अलावा और बहुत सारी रेसिपीज भी हैं। मेरी सबसे सिंपलेस्ट Ragi रेसिपी तो खैर यही है कि मैं उसे रात को भिगोकर रखने के बाद सुबह कुकर में कुछ पानी के साथ बॉईल कर लेता हूं और फिर बाद में उस बॉइल्ड Ragi को मैं किसी भी वेजिटेबल करी के साथ या दाल के साथ ठीक वैसे ही इस्तेमाल करता हूं जैसे कि किसी रेड राइस या ब्लैक राइस या ब्राउन राइस को करता। इस तरीके से Nachni या Finger millet को कंज्यूम करने से मुझे Ragi के Dietary fiber का पूरा फायदा मिल जाता है। और जैसा कि मैं अन्य कई वीडियोस में एक्सप्लेन कर चुका हूं, Dietary fiber हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है। एक सिंपल फॉर्मूला याद रखिए, जब आप 70 ग्राम Ragi या Nachni खाते हैं तो उसमें आपको लगभग 7 ग्राम Dietary fiber मिलता है। और यदि आप इसे अपनी रेगुलर डाइट का हिस्सा बनाते हैं तो scientific studies में यह पाया गया है कि सिर्फ इस एक छोटे से एक्शन लेने की वजह से ही आपकी हार्ट अटैक की रिस्क में 9% की कमी हो सकती है।